Hello friend, मैं आप लोगों का अपने channel Asiyah shaikh में welcome करती हूँ। आज मैं आपको urad ki dal ki recipe बताऊंगी। ये देखिए, मैंने दो कप मटर की दाल ले ली है, ये एक कप उड़द की दाल ले ली है मैंने, और ये एक टमाटर ले लिया है और मिर्ची ले ली है, ये एक पीस प्याज ले लिया है मैंने। अब मैं अपने कुकर में उड़द और उड़द की दाल और मटर की दाल को डालूँगी। अब मैंने इसे डाल लिया है, इसे दो तीन पानी आप अच्छे से धुल लें। देखिए मैंने इसको धुल लिया है दो तीन पानी अच्छे से। अब आप देख सकते हैं मैंने इसमें दो कप पानी ऐड किया है। अब मिर्ची और टमाटर ऐड कर दी हूँ। ये प्याज मैं ऐड कर रही हूँ इसमें, आप देख सकते हैं। अब इसमें एक टेबल स्पून जो है वो नमक ऐड करेंगे और एक टेबल स्पून ऑयल भी इसमें डालेंगे। ये देखिए, और आधा टेबल स्पून आप इसमें हल्दी भी ऐड करें छोटा छोटे चम्मच से। अब इसे आप ढक दें। आप देख लीजिए इस तरीके से मैंने रखा है। अब मैं इसको बंद कर दूंगी। ये देखिए, अब मैं इसे बंद करके गैस पे रख दूंगी और दो सीटी होने के बाद अब मैं इसको देखिए उतार ली हूँ। आप देख सकते हैं मेरी दाल एकदम अच्छे से गल चुकी है। आप देख लीजिए मेरी दाल गाढ़ी लग रही है, इसलिए मैं जो है एक कप पानी इसमें ऐड की हूँ। आपने अभी देखा है तो आप भी इसमें ऐड करें। अगर आपको दाल पतली चाहिए तो आप इस तरीके से बनाएं। अब देखिए मैंने ये एक टेबल स्पून ज़ीरा और लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। अब दाल को मैंने रख दिया है ताकि मेरी दाल अच्छे से खौल जाए। ये देखिए मेरे दाल में आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बॉयल आ चुका है। कि अब हम तड़का लगाएंगे इस पर। देखिए मैंने ज़ीरा लिया है और लहसुन और प्याज लिया है। तो ऑयल को गर्म होने देंगे हम। मेरा ऑयल देखिए गर्म हो चुका है। अब इसमें लहसुन ऐड कर दिया है मैंने। अब इसमें प्याज ऐड करूँगी मैं और गैस का फ्लेम जो है वो धीरे रखूँगी। अब इसमें ये मैंने लिया है थोड़ा सा ज़ीरा, वो भी ऐड कर दिया। ज़ीरा आप ज़्यादा ना लें, छोटे चम्मच से आधा चम्मच लें। जी देखिए मैंने तड़का लगा दिया है दाल में। आप देख सकते हैं हमारी दाल एकदम अच्छे से हो चुकी है। अब मैं इसको सर्व करूँगी।
ये देखिए, मैं इसको अब सर्व करूँगी। आप देख सकते हैं, मैंने इसको जो है वो सर्व कर दिया है। देखिए, अब इसमें मैंने धनिया पत्ती ऐड कर दी है। आप भी धनिया पत्ती ज़रूर ऐड करें। इससे दाल बहुत ही टेस्टी हो जाती है, इसकी महक जो है बहुत अच्छी होती है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Dua me yaad rakhe.